आज हम आपके लिए भुट्टे से बनने वाली एक ऐसी अनोखी और लाजवाब रेसिपी लेकर आए हैं, जिसे देखकर आप फ़ौरन बनाएंगे और इसे बनाने के बाद कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको इसका स्वाद कैसा लगा। वैसे ये रेसिपी ढाबे और रेस्टोरेंट को भी पीछे छोड़ देगी, ये मेरी गारंटी है। तो जल्दी ट्राई करो और मुझे कमेंट में ज़रूर बताओ।
तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हम लेंगे दो फ्रेश भुट्टे। दोस्तों ये देसी भुट्टे नहीं हैं, ये स्वीट कॉर्न है जो हल्के मीठे होते हैं। अब इसमें दो टमाटर डालेंगे, दो छोटी प्याज डालेंगे और एक छोटा मैंने गाजर लिया है। इससे बहुत अच्छी सब्ज़ी बनेगी। सात से आठ काजू डालेंगे, लगभग एक से दो चम्मच मगज बीज डालेंगे जिसे हम मेलन सीड भी कहते हैं। तीन मैंने छोटी हरी मिर्च डाली है थोड़ा स्पाइसी टच देने के लिए, और धनिए के डंठल। ये बहुत अच्छे से काम करते हैं, मतलब सब्ज़ी में एक बहुत अच्छा फ्लेवर लाती है। अब इसमें आधा कप पानी डालकर हमें इसका ढक्कन लगाना है और हाई फ्लेम पर दो सीटी आने तक हम कुक करेंगे। जैसे इसमें सीटी आ जाए और अपने आप जब इसका प्रेशर डाउन होगा तब हम इसे खोलेंगे। और जैसे ही हम इसे खोलेंगे ना दोस्तों, जो हमने इसमें कॉर्न रखे हैं, गाजर, प्याज, टमाटर, काजू, सारी चीज़ें बहुत अच्छे से पक जाती हैं। अब हमें ये जो टमाटर के छिलके हैं इसे अलग कर लेना है और जो गाजर है, गाजर और कॉर्न को अलग करेंगे और जो कुकर के अंदर सारी चीज़ें हैं ना उसे थोड़ा ठंडा करेंगे। चलिए दोस्तों, कॉर्न तो अच्छे से बॉईल हो चुके हैं, बहुत ही इंस्टेंट हमने सारी चीज़ें कुक कर ली है। अब इसे हमें कट करना है। इस तरीके से कट करेंगे तो जो भुट्टे के बीज हैं वो आसानी से अलग हो जाएंगे और आपको ज़्यादा देर तक इन्हें निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इंस्टेंट ये सारे बीज अलग हो जाएंगे। अब दोस्तों इसके अंदर हमें मिलाना है कैप्सिकम, मतलब शिमला मिर्च। मैंने छोटे टुकड़ों में कट करके डाला है और एक मिक्सर का जार लेंगे। इसमें हमें ये जो प्याज, टमाटर, काजू थे ना, ठंडे होने के बाद इसे हमें पीस लेना है। इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाना है। अगर ये ज़्यादा गर्म है तो आप इसमें दो से तीन टुकड़े बर्फ़ भी डाल सकते हैं। जैसे ये ठंडे हो चुके थे और देखिए इसका फाइन पेस्ट बन चुका है। अब दोस्तों कढ़ाई में हमें लेना है तेल। तो मैंने एक बड़ा चम्मच तेल लिया है। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा जीरा और सूखे मसाले। तो मैंने धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और साथ ही साथ लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल दिया है। इसे हमें ऑयल में भूनना है। इस तरीके से भूनेंगे तो लहसुन अदरक का कच्चा फ्लेवर चले जाएगा और सूखे मसालों का कलर काफ़ी अच्छा आएगा। अब हमें इसमें ये पेस्ट डाल देना है जो हमने अभी बनाई है और इसे भी मिक्स करना है। अब दोस्तों इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो दोस्तों जो जार में हमने पेस्ट बनाई थी ना, उसमें थोड़ी पेस्ट लगी हुई थी, तो मैं मैंने उसमें थोड़ा पानी डालकर मिक्स करके ऐड कर दिया है और इसे अब हम धीमी आंच पर ढककर पकाएंगे।
तब तक दूसरी तरफ एक पैन लेना है। आप स्टील का पैन लेंगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। उसमें बटर डालेंगे और बटर के अंदर कॉर्न और कैप्सिकम को अच्छे से फ्राई करेंगे। फ्राई करने से इसमें एक बटरी फ्लेवर आएगा और हाई फ्लेम पर पैन को थोड़ा सा झुकाकर गैस की तरफ आपको अच्छे से फ्राई करना है। इससे बिल्कुल वो ढाबे वाला, रेस्टोरेंट वाला टेस्ट आता है, बिल्कुल वो स्मोकी स्मोकी फ्लेवर आ जाता है। हाई फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करने के बाद एक साइड रखेंगे और इस ग्रेवी को देख लेना है। तो ये अच्छे तरीके से भून चुकी है दोस्तों। इसमें हमें डालना है थोड़ी सी घर की मलाई, बहुत ही रिच फ्लेवर आएगा। साथ ही हमें डालना है कसूरी मेथी, थोड़ा सा डालेंगे हम भुने ज़ीरे का पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है और जैसे ही ये अच्छे से मिक्स हो जाएंगे हमें इसमें फ्राई किया हुआ कॉर्न और कैप्सिकम डाल देना है, जो हमने बटर में अभी अच्छे से फ्राई किया है। इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और जो हमने गाजर उबाला था ना, उसके छोटे टुकड़े करके इसमें डाल देना है। फ्रेश मिर्च डालेंगे तो बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आएगा और फिर इसे अच्छे से मिक्स करना है और इसे ज़्यादा रिच और क्रीमी बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा दूध। जी हाँ दोस्तों, हमने यहाँ पर दूध डाला है, आप चाहे तो पानी भी डाल सकते हैं। दूध डालने से ये सब्ज़ी और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। इसे ढककर हम सात से आठ मिनट धीमी आंच पर पकाएंगे और जैसे ये पक जाएगी ना, आप देखिए सारा ऑयल सेपरेट हो जाएगा और ये जो सब्ज़ी है इतनी गज़ब की बनती है कि आप घर पर ये एक बार बना लेंगे ना, आप इसी तरीके से हमेशा ये कॉर्न की सब्ज़ी बनाएंगे। आप ढाबे की, रेस्टोरेंट की सारी सब्जियां भूल जाएंगे जब एक बार आप इसे ट्राई करेंगे। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कितनी क्रीमी और कितनी रिच है। यही सब्ज़ी आप होटल और रेस्टोरेंट में खाएंगे तो आपको काफ़ी महंगे में मिलेगी। अब ऊपर से हरी मिर्च और थोड़ा सा पनीर या चीज़ से ग्रेट मतलब ग्रेट करके इसे गार्निश कीजिए और इसे गर्मा गर्म रोटी, चपाती या नान के साथ परोसिए। वैसे मैंने बनाई है आटे की नान इसके साथ परोसने के लिए, तो कितनी अच्छी लग रही है सच में दोस्तों, बहुत टेस्टी लगती है। आप भी घर पर ज़रूर बना कर देखना, ये ढाबे से भी ज़्यादा अच्छी बनने वाली कॉर्न की सब्ज़ी। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलना।